नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री ने राज्यवासियों को नव वर्ष की दी बधाई और शुभकामनाएं। साल के अंतिम दिन नीतीश कैबिनेट के 12 मंत्रियों ने साझा की अपनी संपत्ति। शहरी क्षेत्र में अब शुरू होगी शिक्षक नियुक्ति की प्रक्रिया। राज्य के 50 संस्कृत स्कूल और 50 मदरसे बने मॉडल। कैप डाउन में अभी तक कोई भी टेस्ट मैच नहीं जीत सकी है भारतीय टीम। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री ने राज्यवासियों को नव वर्ष की दी बधाई और शुभकामनाएं। आज से नए साल 2024 की शुरुआत हो गई है। ऐसे में Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar और Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा राज्य के सभी लोगों को नए साल की बधाई एवं शुभकामनाएं दी गई हैं। एक तरफ जहां Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा एक्स, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर लिखा गया है कि नव वर्ष मंगलमय हो, यह वर्ष सभी के लिए सुख, शांति एवं समृद्धि लेकर आए, राज्य और तरक्की करे, Bihar विकास ही नहीं ऊंचाइयों तक पहुंचे। और दूसरी ओर उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा ट्वीट कर लिखा गया कि नए साल का हर दिन नई उमंग, नई रोशनी, नई ऊर्जा, नई उम्मीद, नए सपनों, नई आशाओं, खुशियों अथवा जुनून के साथ साथ आपके जीवन में सुख, शांति, सफलता, सद्भाव, समृद्धि और उन्नति लेकर आए। आइए हम सभी नए संकल्प, विचार और विश्वास के साथ नूतन वर्ष का स्वागत करें। नववर्ष 2024 आप सभी के लिए मंगलमय, सुखमय और फलदायी हो। नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। साल के अंतिम दिन नीतीश कैबिनेट के 12 मंत्रियों ने साझा की अपनी संपत्ति। साल के अंतिम दिन पूरे कैबिनेट के सदस्य अपनी संपत्ति का ब्यौरा जनता के समक्ष साझा करते हैं। इसी कड़ी में बीते दिन 31 दिसंबर को 12 मंत्रियों के द्वारा अपनी संपत्ति के बारे में जानकारी दी गई है, जो कि कैबिनेट सचिवालय की तरफ से साझा किया गया है। बता दें कि जिन 12 मंत्रियों की ओर से अपनी संपत्ति साझा की गई है, उसमें सुमित कुमार सिंह, सुनील कुमार, अनीता देवी, जितेंद्र कुमार राय, रत्नेश सदा, जयंत राज, मोहम्मद जमा खान, मुरारी प्रसाद गौतम, समीम अहमद, सहनवाज, सुरेंद्र राम और मोहम्मद इजराइल मंसूरी के नाम शामिल हैं। हालांकि अब तक Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar, Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव व कई अन्य वरिष्ठ मंत्रियों की अचल अचल संपत्ति को सार्वजनिक नहीं किया गया है। नए साल में मंदिरों में जुटी लोगों की भीड़। आज नए साल 2024 का पहला दिन है। ऐसे में लोगों में काफी उत्साह बना हुआ है। नए साल के मौके पर भारत समेत पूरे विश्व में खुशी का माहौल है। Bihar समेत देश भर के मंदिरों में लोगों की भीड़ देखी जा रही है। बता दें कि Bihar की राजधानी पटना महावीर मंदिर समेत अन्य धार्मिक स्थलों में सुबह से ही लोग पहुंच रहे हैं और नए साल में बेहतर की कामना के साथ पूजा पाठ एवं आराधना कर रहे हैं। मंदिर में व्यवस्था को सुचारू बनाए रखने के लिए Bihar पुलिस एवं अन्य सुरक्षा कर्मी को भी तैनात किया गया है। वहीं इसके अलावे आज के दिन लोग परिवार और मित्रों के साथ पार्क, जू एवं अन्य सार्वजनिक स्थलों पर भी सैर सपाटे के लिए पहुंच रहे हैं। इन जगहों पर भी सुरक्षा को लेकर प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। वाणिज्य, Panchayati Raj और स्वास्थ्य विभाग में बड़े पैमाने पर तबादला। बीते दिन यानी कि वर्ष 2023 के अंतिम दिन में Bihar के वाणिज्य कर विभाग, Panchayati Raj विभाग और स्वास्थ्य विभाग में बड़ा तबादला किया गया है। बता दें कि स्वास्थ्य विभाग के द्वारा एएनएम को इधर से उधर भेजा गया है, जिसमें रेणु कुमारी, रागिनी कुमारी, मनोरमा कुमारी, ज्योति कुमारी, जयंती कुमारी समेत इकहत्तर एएनएम के नाम शामिल हैं। वहीं दूसरी ओर वाणिज्य कर विभाग के द्वारा कुल एक पदाधिकारियों का तबादला किया गया है, जिसमें किशोर कुमार सिंह, सच्चिदानंद शर्मा, प्रमोद कुमार ठाकुर, प्रसाद सिंह, कमल किशोर चौधरी, पंकज कुमार, गोपीचंद सिंह समेत कई पदाधिकारी के नाम शामिल हैं। इन सब के अलावा जल संसाधन विभाग के द्वारा मुख्य अभियंता मिथिलेश कुमार दिनकर को बुडको का मुख्यालय महाप्रबंधक बनाया गया है। शहरी क्षेत्र में अब शुरू होगी शिक्षक नियुक्ति की प्रक्रिया। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य के सभी जिला शिक्षा कार्यालय को पत्र लिखकर यह जानकारी दी गई है कि अब ग्रामीण क्षेत्र के बाद शहरी क्षेत्र के सरकारी स्कूलों में शिक्षक नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। ऐसे में इसके लिए विभाग के द्वारा तमाम स्कूलों से विषयवार रिक्तियां मांगी गई हैं। इसमें हर स्कूलों को कुल नामांकन के साथ विषयवार शिक्षकों की संख्या देनी होगी। वहीं इस काम को करने के लिए विभाग के द्वारा राज्य के राजकीयकृत प्रोजेक्ट माध्यमिक उच्च माध्यमिक विद्यालय प्राचार्य को निर्देश दे दिया गया है। स्कूलों को इसके लिए एक जनवरी यानी कि आज तक का समय दिया गया है। ऐसे में दूसरे सप्ताह तक यह स्पष्ट हो जाएगा कि कितने स्कूलों में शिक्षकों की कमी पूरी नहीं हो पाई है। वहीं Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा आयोजित की गई दूसरे चरण की शिक्षक भर्ती परीक्षा से चयनित एक लाख बाईस हजार सीटें यदि नहीं भरी जाती हैं तो फिर से शिक्षक नियुक्ति की परीक्षा आयोजित करवाई जाएगी। Bihar में कोल्ड डे की स्थिति बनी, मौसम विभाग ने दी बड़ी जानकारी। Bihar के तापमान में अब गिरावट आने लगी है और लोगों को शीतलहर का एहसास होने लगा है। बता दें कि न्यूनतम तापमान में और अधिकतम तापमान में केवल एक से तीन डिग्री तक के बीच अंतर दर्ज किया गया है। हालांकि आईएमडी की तरफ से कोल्ड डे और शीतलहर की आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है। इसके अलावा राज्य के कुछ अन्य भागों में मसलन गया, पूर्णिया, वाल्मीकि नगर में कमोबेश कोल्ड डे की स्थिति बनी हुई। आईएमडी के मौसम विज्ञानी आशीष कुमार के द्वारा दिए गए जानकारी के अनुसार न्यूनतम तापमान सामान्य से ऊपर है। राज्य में न्यूनतम तापमान 10 डिग्री से ऊपर ही चल रहा। पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने जा रहा है। इसकी वजह से तीन से पांच तारीख के बीच दक्षिणी Bihar के कुछ इलाकों में हल्की बारिश का पूर्वानुमान है। सोमवार और मंगलवार तक राज्य में कड़ाके की ठंड बने रहने का अनुमान है। राज्य के 50 संस्कृत स्कूल और 50 मदरसे बने मॉडल। बेहतर पढ़ाई और परिणाम के आधार पर राज्य के 50 संस्कृत स्कूल और 50 मदरसा मॉडल घोषित किए गए हैं। बता दें कि स्कूल और भी बेहतर हो, इसके लिए इन स्कूलों में आईसीटी लैब लगाई जाएंगी। वहीं अगर स्कूलों में कक्षाओं की कमी होगी तो उस कमी को पूरा भी किया जाएगा, जिससे कि यह स्कूल अन्य स्कूलों के लिए उदाहरण बनेंगे। इन सब के अलावा अब संस्कृत स्कूल और मदरसा में विद्यार्थियों का बैंक खाता भी खुलेगा। इसको लेकर Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा मदरसा बोर्ड और संस्कृत शिक्षा बोर्ड के अध्यक्षों के साथ बैठक भी की गई है। इन स्कूलों की स्थिति में सुधार हो, नामांकन बढ़े और इनका जीर्णोद्धार किया जाए, इसके लिए दूसरे चरण के तहत कुल सौ स्कूलों का चयन किया गया है। ऐसे में अब इन स्कूलों में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं को सरकारी स्कूल की तरह ही साइकिल योजना का भी लाभ दिया जाएगा। इसके अलावा कन्या उत्थान योजना, किशोरी स्वास्थ्य योजना समेत सभी तरह की छात्रवृत्ति का लाभ दिया जाएगा। इसके लिए कुल साठ करोड़ की राशि आवंटित की गई है।
Drone ने खोजे पटना शहर में शराब तस्करी के चौदह अड्डे। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सामने आते रहते हैं। बता दें कि इसी कड़ी में पिछले छह महीने में Bihar की राजधानी पटना में ड्रोन के जरिए चौदह ऐसे इलाकों को चिन्हित किया गया है, जहां देसी शराब बनाई जा रही थी, जिसमें गोविंदपुर, चुल्हाई चक, छेदी टोला, सबरी, हेंडेर, भेलवाड़ा, माधोपुर, बड़ी कुरकुरी, छोटी कुरकुरी, बाटा, मुसहरी, महुआ बाग, बाईपास, बेबर सौखी के अलावे राघोपुर से Patna city के कई इलाके शामिल हैं। ऐसे में जब इन इलाकों में छापेमारी की गई तो यहां से तीन लाख लीटर से अधिक शराब बरामद किए गए हैं। वहीं इस दौरान मिली शराब बनाने की सामग्री को भी नष्ट कर दिया गया है। नए साल के आगमन पर शहर में शराब की तस्करी अधिक होने की संभावना है, जिसको देखते हुए विभाग के अधिकारी सादे लिबास में भी कई जगह पर तैनात किए गए हैं। उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग के अधिकारियों का कहना है कि पिछले एक साल से शराब की तस्करी का काम तेजी से बढ़ा है। कोरोना संक्रमण से बच्ची की मौत, स्वास्थ्य विभाग अलर्ट। Bihar में कोरोना के मामले में एक बार फिर से बढ़ोतरी होनी शुरू हो गई है। बता दें कि रोहतास में कोरोना संक्रमित 10 साल की एक बच्ची की मौत हो गई, जिससे कि अब स्वास्थ्य विभाग भी अलर्ट मोड में आ गए हैं। दरअसल बच्ची को पूर्व में ही फेफड़े का गंभीर इन्फेक्शन हुआ था और लंबे समय से इलाज चल रहा था। ऐसे में जब उस कोविड संक्रमित बच्ची को स्वास्थ्य बिगड़ने के बाद नारायण मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया तो यहाँ इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। मालूम हो कि पिछले 24 घंटे में पटना, गया और दरभंगा में कोरोना के साथ पॉजिटिव केस मिले हैं। ऐसे में लोगों से अपील की गई है कि सभी लोग मास्क लगाकर ही घर से बाहर निकलें और भीड़ भाड़ वाले इलाके में जाने से बचें। कोविड के लक्षण दिखने पर फौरन जांच करवाएं और सरकार द्वारा जारी कोविड गाइडलाइन का हर हाल में पालन करें। बता दें कि स्वास्थ्य विभाग के द्वारा राज्य के सभी जिलों के सिविल सर्जन को भी निर्देश देते हुए अलर्ट मोड में रहने को कहा गया है। कोरोना की वजह से अस्पतालों में सर्जरी को लेकर भी एहतियात बरते जा रहे हैं। Bihar में औद्योगिक विकास को लेकर शहनवाज हुसैन का बयान। बीजेपी के बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता और Bihar के पूर्व उद्योग मंत्री शहनवाज हुसैन के द्वारा Bihar में औद्योगिक विकास को लेकर अपनी टिप्पणी दी गई है। उन्होंने कहा है कि आज तक Bihar की सत्ता में रहे किसी भी सरकार ने दृढ़ता और समर्पण भाव से इस पर कार्य नहीं किया है, जिस कारण यह स्थिति उत्पन्न हुई है। मुझे करीब दो वर्ष तक प्रदेश के उद्योग मंत्री के रूप में कार्य करने का मौका मिला था। मैंने काफी प्रयास कर यहाँ एथेनॉल कारखाने को लेकर वर्षों से बंद दरवाजा खोला था। उन्होंने कहा कि उद्योग का क्षेत्र आंकड़ों की बाजीगरी से आगे नहीं बढ़ाया जा सकता है, इसको सरजमी पर उतारना पड़ता है। इतना बड़ा इन्वेस्टर समिट था, लेकिन मुख्यमंत्री Nitish kumar उसे समय में कितना समय दे पाए यह देखने वाली बात थी। वह समिट में सार्वजनिक रूप से संबोधन नहीं किए, आखिर इसका क्या संदेश जाएगा। Bihar कांग्रेस के नेता 4 जनवरी को मिलेंगे खड़गे व राहुल गांधी से। 4 जनवरी को कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी से Bihar कांग्रेस के नेताओं की मुलाकात होने वाली है। दरअसल कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर अखिलेश प्रसाद सिंह के द्वारा एचटी से बातचीत के दौरान यह तो नहीं बताया गया कि किन सीटों पर पार्टी चुनाव लड़ना चाहती है, लेकिन इतना अवश्य बताया गया कि उनतीस दिसंबर को सीट बंटवारे को लेकर मुकुल वासनिक के द्वारा इस संबंध में अहम बातचीत की गई है। उन्होंने कहा है कि हमने सीट बंटवारे पैनल के समक्ष लोकसभा चुनाव लड़ने की योजना के संबंध में अपने पार्टी कार्यकर्ताओं की आकांक्षाओं के साथ साथ सहयोगी दलों की महत्वाकांक्षाओं को भी बताया है।
हम भारत न्याय यात्रा सहित कई अन्य मुद्दों पर चर्चा के लिए 4 जनवरी को कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी से फिर मिलेंगे। मालूम हो कि Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar के पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने के बाद Bihar कांग्रेस ने राज्य में कम से कम 10 लोकसभा सीटों पर अपना दावा मजबूत करने के लिए कमर कस ली है। सुशील मोदी ने Nitish kumar को सीएम पद छोड़ने की दी सलाह। एक बार फिर से Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी के द्वारा Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar पर हमला बोला गया है। उन्होंने कहा है कि Nitish kumar जब राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद स्वीकार कर राष्ट्रीय राजनीति में जाने का निश्चय पक्का कर लिया है, तब पूरी ताकत से वह कम करे और, और Bihar के मुख्यमंत्री का पद किसी अन्य को सौंप दे। स्वास्थ्य संबंधी कारणों से जब Nitish kumar मुख्यमंत्री के एक पद के साथ न्याय नहीं कर पा रहे हैं और परिणाम स्वरूप राज्य में कानून व्यवस्था की स्थिति बदतर होती जा रही है, पुलिस पर अब हमले हो रहे हैं, शासन पर बालू शराब माफिया हावी है और विकास ठप है, तब वह एक साथ दो बड़े पदों का दायित्व कैसे निभाएंगे। उन्होंने कहा कि यदि वे दोनों पदों पर बने रहते हैं तो उनके देशव्यापी दूर से भाजपा को तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। सुशील कुमार मोदी का KC त्यागी पर पलटवार। Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री और बीजेपी सांसद सुशील कुमार मोदी के द्वारा ललन सिंह के इस्तीफे की पहले से ही भविष्यवाणी कर दी गई थी। वहीं अब उनकी भविष्यवाणी को लेकर जदयू के राष्ट्रीय मुख्य प्रवक्ता KC त्यागी के द्वारा उन पर पलटवार करते हुए उन पर हमला किया गया है। उन्होंने कहा है कि सुशील कुमार मोदी अफवाह फैलाने में माहिर आदमी है, आए दिन तरह तरह की अफवाह फैलाते रहते हैं, लेकिन किसी को भी हमारी पार्टी के मामलों में ताक झांक करने का अधिकार नहीं है। उन्होंने कहा कि अफसोस है कि चुनाव आयोग शासक दल के एक अंग के रूप में कार्यरत है। वहीं 22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर के उद्घाटन पर उन्होंने कहा कि भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा है, यह हर हिंदुस्तानी के लिए गर्व की बात है। यह सिर्फ हिंदुओं के राम नहीं बल्कि यह सबके राम है। भाजपा के कुछ नेताओं के अति उत्साह के कारण इसमें विवाद उत्पन्न हो रहा है। केप टाउन में अभी तक कोई भी टेस्ट मैच नहीं जीत सकी है भारतीय टीम। भारत और साउथ अफ्रीका के बीच टेस्ट मैच का दूसरा मुकाबला केप टाउन में 3 जनवरी से खेला जाना है। ऐसे में इस मैच को जीतकर भारत टेस्ट मैचों की सीरीज में एक-एक की बराबरी करना चाहेगी। लेकिन आपको बता दें कि अब तक भारतीय टीम केप टाउन में एक भी टेस्ट मैच नहीं जीत सकी है। मालूम हो कि भारत के द्वारा इस मैदान पर कुल 6 टेस्ट मैच खेले गए हैं, इसमें 4 बार उन्हें हार का सामना करना पड़ा तो वहीं 2 टेस्ट मैच ड्रॉ रहे। वहीं अगर साउथ अफ्रीका की बात करें तो साउथ अफ्रीका के द्वारा इस मैदान में अपना दबदबा बनाए रखा गया है और, और अपने पिछले 20 मैचों में उन्होंने केवल 2 बार हार का स्वाद रखा है। बता दें कि भारत ने जनवरी 2023 में केपटाउन में अपना आखिरी मैच खेला था, जहां साउथ अफ्रीका के द्वारा भारत को 7 विकेट से हराया गया था। ऐसे में इस बार इस मैच को जीतकर भारत अपने हारने का रिकॉर्ड को बदलना चाहेगा। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी सोमवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए हैं, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार।
रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपये प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य छह रुपये और डीजल चौरानवे दशमलव सात आठ रुपये प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ एक रुपये और डीजल पंचानवे दशमलव चार आठ रुपये प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच तीन नौ रुपये और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव दो दो रुपये प्रति लीटर निर्धारित। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ पाँच रुपये और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव पाँच पाँच रुपये प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पाँच रुपये प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपये प्रति लीटर कीमत है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है राजकिशोर महतो, मोहम्मद साकिर हुसैन, सचिन कुमार, नीरज कुमार, सादुल्ला पल्लवी, रंजीत मिश्रा, रवि कुमार राम, संजीत कुमार, संजना कुमारी, राकेश रिंकी, मोहम्मद अफजल मंसूरी, बाबूलाल मरांडी, नौसाद रजा कुमारी अनिता, मन, मदन कुमार मोहित, गुड्डू कुमार, मनीषा यादव। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपने नए साल 2024 कैसे मनाए हैं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।